नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Dharma Sanmarg. हस्तरेखा के अगर हम माने तो किसी भी व्यक्ति की नाखून पर सफ़ेद धब्बा होना ये उनको सफलता दिलाने का एक निशानी है। लेकिन आइए हम जानते हैं विस्तार से। हथेली की रेखाओं और हाथ के निशानों, उंगलियों की बनावट, तमाम चीज़ों से देखकर उन चीज़ों को हम आपके भविष्य के बारे में बता सकते हैं। अगर किसी व्यक्ति की सबसे छोटी जो उंगली है उसके नाखून पर सफ़ेद धब्बा हो तो ये अच्छा संकेत है। कार्यों में शीघ्र अतिशीघ्र सफलता उनको प्राप्त होती है। लेकिन जिन व्यक्तियों का हस्तरेखा के अनुसार मिडिल फिंगर पर नाखून में मध्यमा उंगली जिसको कहते हैं सफ़ेद निशान हो तो ऐसे व्यक्ति के जीवन में धन आता रहता है। और अगर जिस व्यक्ति के अंगूठे पर सफ़ेद निशान हो, वो लोग जो खरीद फरोख्त का बिजनेस होता है उसमें खूब तरक्की करते हैं। अगर आपकी पहली उंगली जिसको हम इंडेक्स फिंगर कहते हैं, तर्जनी उंगली, उस पर सफ़ेद धब्बा हो तो व्यापार में सफलता का सूचक है, व्यापारियों को लाभ दिलाने वाला। और अगर सफ़ेद वाला निशान वैसे तो रक्त संबंधी परेशानियों का भी सूचक है, तो ऐसे में थोड़ा सा रक्तचाप का खतरा भी होता है ऐसे लोगों को, तो अपने स्वास्थ्य का भी थोड़ा ख्याल रखें। तो हस्तरेखा में बहुत सारी ऐसी बातें हैं जो कहीं ना कहीं हमारे जीवन को एक नई दिशा देता है या फिर उसके बारे में बताता है। लेकिन अगर अंगूठे के नाखून पर सफ़ेद निशान है तो ऐसे जीवन में ऐसे लोगों को कोई दोस्त मिलने वाला है जिसको लेकर आप गंभीर रहेंगे और उनको आप हमेशा खुश रखने की चाहत रखेंगे, ऐसा भी आप समझना चाहिए आपको अपने स्वभाव से। अगर इंडेक्स फिंगर तर्जनी उंगली में हो तो हर क्षेत्र में सफलता मिलती है, नौकरी व्यापार में आपका दबदबा कायम रहता है। मध्यमा उंगली में सफ़ेद निशान हो तो ऐसे व्यक्ति घूमने फिरने के भी शौकीन होते हैं और यात्राओं से धन लाभ होता है। सबसे छोटी उंगली में सफ़ेद निशान सौभाग्यशाली माना जाता है और ऐसे लोगों को व्यापार में खूब तरक्की मिलती है। तो कुल मिलाकर हम ये जान सकते हैं, अगर अनामिका उंगली की बात करें रिंग फिंगर की, तो फिर आप ये समझ लें कि ये सबसे ज़्यादा शुभ है और दुर्लभ, क्योंकि समाज में सरकार के द्वारा हर जगह आपको सम्मान मिलता है। यह सम्मान प्रतिष्ठा दिन ब दिन बढ़ते चला जाता है और धन की कमी नहीं होती। तो फिलहाल आपसे विदा लेंगे। हर हर महादेव, धन्यवाद।